Welcome back to Abhyaskul classes. Video में हम डिस्कस करेंगे कि एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन गिवन है हमारे पास और हमें मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन निकालनी है। बेसिस गिवन है बी वन और बी टू। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा टास्क है कि टी ऑफ वी वन की वैल्यू निकालना, वन कॉमा वन की वैल्यू। तो इसमें पुट कर दो वन कॉमा वन, तो हमारे पास क्या बनेगा, ये बनेगा थ्री जीरो और वन। और अगर हम टी ऑफ जीरो टू की वैल्यू निकालें तो ये हमारे पास क्या बनेगा, माइनस फोर जीरो और एट, माइनस फोर जीरो और एट। तो ये दो एलिमेंट्स हमारे पास निकल गए। अब इस एलिमेंट को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है और इस एलिमेंट को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है। तो three zero, now we write, we write ये जो वेक्टर्स हैं, मान लेते हैं ये वेक्टर्स का नाम डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू ले लो आप इसे, या एफ वन एफ टू ले लो। Now we write F one F two as basis of, basis of R cube. जो हमें बेसिस दिया हुआ है आर क्यूब का उसके टर्म्स में लिखेंगे। तो थ्री जीरो वन को कैसे लिखोगे, सी वन या फिर ए वन लिख लो, A one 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 zero plus B one one zero one plus C one zero one one. और नेक्स्ट हमारे पास क्या है, माइनस फोर जीरो और एट, और इसे किसकी फॉर्म में लिखेंगे, A two one one zero plus B two G one zero one plus C two zero one one. ठीक है, तो अब हमें यहाँ पे इनकी वैल्यूज़ निकालनी है A V A one B one C one की। तो सबसे पहले इस इक्वेशन से हम क्या लिखेंगे, three zero one equal to A one plus B one और यहाँ से A one plus C one, फिर B one plus C one. Next minus four zero eight equal to A two, ये बनेगा आपके पास A two plus B two और A two plus C two और B two plus C two. Solve कर लो, ये दो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस बनेंगे। दोनों को सॉल्व करके आपके पास जो ए वन की वैल्यू है, ए वन की वैल्यू आएगी माइनस टू, बी वन की वैल्यू आएगी थ्री और सी वन की वैल्यू आएगी टू, और बी ए टू की वैल्यू आएगी आपके पास माइनस सिक्स, बी टू की वैल्यू आएगी टू और सी टू की वैल्यू आएगी सिक्स। तो यहाँ पे ये सारी वैल्यूज पुट हो जाएंगे आपके पास A one A two B one B two C one C two. तो फाइनली जो मैट्रिक्स होगी टी, टी की matrix with respect to basis B one and B two, तो वो क्या बनेगी आपके पास, वो बनेगी minus two three two minus six two और सिक्स।
सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होगा आपके पास कि ये केयरफुली निकालना, ये तीन वैल्यूज़, ये लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना। लीनियर इक्वेशंस कैसी बनेंगी, A one plus B one equal to three, A one plus C one equal to zero और B one plus C one equal to one. ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस बन गया, आपको इसे सॉल्व करना है, ठीक है। Then अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करें, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास क्या दिया हुआ है, इसका बेसिस दिया हुआ है, इसका बेसिस, दोनों का बेसिस सेम दिया हुआ है, आपको मैट्रिक्स निकालनी है। तो सबसे पहले T of one comma two निकालते हैं, तो ये क्या बनेगा, टू माइनस सिक्स, इसमें जब पुट करोगे two minus six minus four, minus four comma three बनेगा ये। और T of two comma three क्या बनेगा, T of two comma three, तो टू पुट करोगे four minus nine minus five, ये बनेगा माइनस फाइव और ये बनेगा फाइव। अब ये जो दो वेक्टर्स आए हैं इनको लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखने हैं बेसिस के। Now we write, हम क्या करेंगे, we will write the vectors minus four comma three and minus five comma five as linear combination of vectors of B, vectors of B हम इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखेंगे। तो माइनस फोर कॉमा थ्री आपके पास क्या बनेगा, C one one comma two plus C two two comma three. अब यहाँ से लीनियर इक्वेशंस बनेगी, एक सिस्टम ये बनेगा, दूसरा हम क्या लिखेंगे, माइनस फाइव कॉमा फाइव को लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखेंगे। मान लेते हैं नोटेशंस में हमारे पास C three one comma two plus C four two comma three, ठीक है। फर्दर जब इसे सॉल्व किया तो क्या बनेगा, C one plus two C two equal to minus four, two C one plus three C two equal to three, ठीक है। और यहाँ पे क्या बनेगा, C three plus two C four equal to minus five और two C three plus three C four equal to five. देखो ना, C one plus two C four, two C one plus three C four equal to five. तो हेंस इन दोनों को सॉल्व करके, इस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को सॉल्व करके आपके पास यहाँ पे सी वन की वैल्यू देखने को मिलेगी अठारह और सी टू की वैल्यू माइनस ग्यारह और सी थ्री की वैल्यू यहाँ पे वेरीफाई करो पच्चीस, सी फोर की वैल्यू यहाँ वेरीफाई करो माइनस पंद्रह। तो फाइनली क्या आ जाएगा आपके पास, एक matrix T with respect to basis क्या बनेगी, वो वो बनेगी अट्ठारह पच्चीस, अठारह माइनस ग्यारह, पच्चीस और माइनस पंद्रह, ठीक है। क्योंकि आप ऐसे लिखोगे ना, सी वन, सी वन सबसे पहले यहाँ पे, फिर सी टू, सी टू यहाँ पे आ जाएगा, C three second column, C four second column.
तो इस तरीके से मैट्रिक्स बनेगी और ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन में जो वेक्टर स्पेस है उसमें जो एलिमेंट्स है वो वेक्टर्स, वो मैट्रिसेज है। ट्रांसफॉर्मेशन कैसे है कि T of any vector equal to B A. हम अपने सेम कॉन्सेप्ट पे चलेंगे। हमें सबसे पत-, पहले पता है कि जो स्टैंडर्ड बेसिस होते हैं, अ, टू बाय टू मैट्रिसेज का, वो क्या होते हैं। स्टैंडर्ड बेसिस में आपके पास चार एलिमेंट्स आते हैं। कितने एलिमेंट्स आएंगे? चार एलिमेंट्स। तो वन जीरो जीरो वन, फिर हम बात करेंगे जीरो वन जीरो जीरो, फिर हमारे पास होगा जीरो जीरो वन जीरो और फिर हमारे पास होगा जीरो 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 वन। ठीक है, इस तरीके से चार एलिमेंट्स हैं। हम इसे नाम दे देते हैं E one, E two, E three, E four. ठीक है, सबसे पहला टास्क हमारे पास क्या होता है, ऊपर वाले क्वेश्चंस में हमने कैसे किया है कि जैसे आपके पास, अ, टी ऑफ सबसे पहला बेसिस का पहला वेक्टर, टी ऑफ बेसिस का दूसरा वेक्टर, इस तरीके से। तो यहाँ पे भी हम सेम करेंगे। सबसे पहले फाई ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स, तो फर्स्ट मैट्रिक्स आपके पास क्या बनेगी, वन जीरो जीरो जीरो। तो ये क्या बनेगी आपके पास, अ, B into A, that is one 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 into one zero zero zero. ठीक है, इसे मल्टीप्लाई करके आपके पास फाइनली एक मैट्रिक्स आएगी वन वन जीरो जीरो। ठीक है, then phi of zero one zero zero और इसे मल्टीप्लाई करके आपके पास एक मैट्रिक्स आएगी one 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 into zero one zero zero. इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई, अ, रो को कॉलम से करोगे, रो को कॉलम से करोगे, तो मल्टीप्लिकेशन के प्रोसेस में आपके पास आएगा जीरो जीरो वन वन। ठीक है, फिर phi of third vector, third vector क्या है आपके पास, जीरो वन जीरो जीरो, तो A matrix as it is रही ये वाली। ठीक है, बी मैट्रिक्स क्योंकि ये गिवन है क्वेश्चन में, बी मैट्रिक्स गिवन है, बी इंटू ए चाहिए हमें, तो बी तो हमने लिख दिया इंटू ए, ए ये वाला, ये वाला वेक्टर है, तो ये बनेगा zero one zero zero, multiply करके आपके पास आएगा, आ, वन वन जीरो जीरो। फिर आपके पास लास्ट है कि phi of zero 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 one, यहाँ पे one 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 into zero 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 one, multiply करके आपके पास आएगा जीरो वन वन जीरो। ठीक है, अब ये जो, अ, वेक्टर निकला, इस वेक्टर को हमें इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है, किनके, इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में। तो देखो वन वन यहाँ पे आ रहा है, तो लीनियर कॉम्बिनेशन में कैसे हो जाएगा कि ये, ये वेक्टर यहाँ पे जीरो है, ये एलिमेंट, तो कैसे होगा E one plus E three, ये कैसे लिखा जाएगा, E one plus E three की फॉर्म में लिखा जाएगा। तो इनको एक एक करके लिखते हैं, अ, लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ बेसिस के वेक्टर। तो ये आपके पास बनेगा One into E one plus zero into E two plus one into E three plus zero into E four. फिर इसको लिख सकते हैं zero into E one plus one into E two plus zero into E three plus one into E four. फिर नेक्स्ट हम लिख सकते हैं one into E one plus zero into E two plus one into E three plus zero into E four. Last, ठीक है, zero into E one, one into E two, zero into E three, one into E four. अब यहाँ पे ये जो कोफिशिएंट्स बन रहे हैं ना, ये कोफिशिएंट्स से आपने मैट्रिक्स बनानी है, ठीक है, ये जो कोफिशिएंट्स हैं, तो हम लिखेंगे मैट्रिक्स ऑफ टी, ट्रांसफॉर्मेशन की मैट्रिक्स या फाई की matrix with respect to basis B, वो क्या बनेगी आपके पास? सबसे पहला एलिमेंट वन जीरो वन जीरो, फिर जीरो वन जीरो वन, फिर one zero one zero zero one zero one. तो इस तरीके से आपके पास इसकी मैट्रिक्स बन जाएगी फाई की, ठीक है, with respect to basis B. तो यही आपको निकालना था, मैट्रिक्स ऑफ फाई निकालो, मैट्रिक्स ऑफ फाई निकालो with respect to standard basis. Next question discuss करते हैं। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, वेक्टर स्पेस दिया हुआ है सारे पॉलिनोमियल्स का, degree less than equal to three है और डिफरेंशियल ऑपरेटर दिया हुआ है। सबसे पहले बेसिस में एलिमेंट्स कौन से होंगे, वन, एक्स, एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब, ये बेसिस के एलिमेंट्स हैं, ठीक है। बेसिकली एफ वन क्या होगा, इसमें एक्स की power one minus one put करो तो एक्स की पावर जीरो आ गया, एक्स की पावर जीरो का मतलब वन, एफ टू का मतलब क्या हो जाएगा, एक्स की power two minus one, x की पावर टू माइनस वन, और एफ थ्री एक्स की power three minus one, F four x की पावर फोर माइनस वन। तो ये बेसिस निकल गया आपके पास, क्या निकल गया, ये बेसिस निकल गया। ये बेसिस निकलने के बाद हम इसके हर एलिमेंट के, बेसिस के हर एलिमेंट के ऊपर, अ, डिफरेंशियल ऑपरेटर लगाएंगे। सो डी ऑफ वन की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, जीरो के इक्वल। डी ऑफ एक्स की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, वन के equal. D of x square की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, टू एक्स के इक्वल। और डी ऑफ एक्स क्यूब की वैल्यू आ गई थ्री एक्स स्क्वायर के इक्वल। तो अब इस, ये जो एलिमेंट्स आए हैं इनको इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है, जीरो को इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में। तो जीरो को तो आप ऐसे लिख सकते हो, zero into one, zero into x, zero into x square, zero into x cube. फिर वन को कैसे लिखोगे, one into one, one into x, नहीं, zero into one into one, one into one, क्योंकि हमें वन चाहिए ना, तो one into one, zero into x, zero into x square, zero into x cube.
फिर टू एक्स चाहिए हमें तो टू इंटू एक्स आ जाएगा, बाकी सारे आपके पास ज़ीरो बनेंगे, बाकी सारे ज़ीरो। यहाँ पे हमें एक्स स्क्वायर चाहिए तो थ्री इंटू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, बाकी सारे हमारे पास ज़ीरो एलिमेंट्स, ये भी ज़ीरो, ये भी। अब इसकी मैट्रिक्स बना लो, मैट्रिक्स में क्या बनेगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो टू ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो ज़ीरो थ्री ज़ीरो। तो ये मैट्रिक्स किसकी बन गई, डिफरेंशियल ऑपरेटर की, with respect to basis B. तो ये बन गया आपके पास, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, पर क्वेश्चन की लैंग्वेज ही काफ़ी बच्चों को नहीं समझ में आती। तो बेसिकली डी डिफरेंशियल ऑपरेटर है, बेसिस दे दिया, find matrix of D with respect to basis V, तो इस तरीके से आपको निकालना है। सो, इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद अब हम डिस्कस करेंगे कि आपके पास मैट्रिक्स दी होगी, आपको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन फाइंड आउट करनी है। क्या मैट्रिक्स दी हुई है, आपको क्या निकालना है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन निकालनी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बेसिकली क्या होगा आपके पास कि T of one comma two ये किस पे मैप हो रहा है, ये मैप हो रहा है आपके पास, इसे लिख सकते हो इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में, ठीक है। लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखोगे तो one one zero plus zero one one plus one one one, जो वन कॉमा टू की इमेज है वो इनका लीनियर कॉम्बिनेशन आएगा। अब क्वेश्चन ये अराइज होगा कि इनके आगे कोफिशिएंट्स क्या होंगे, तो कोफिशिएंट क्या होंगे, इसका जो फर्स्ट कॉलम होगा, जो इसका फर्स्ट कॉलम होगा that is zero, यहाँ पे वन और यहाँ पे आपके पास टू, ज़ीरो वन और टू, ये आपके पास फर्स्ट वो आएगा, ठीक है, फर्स्ट कॉलम आएगा। अब T of one comma two की इमेज क्या निकल गई, जब इस कंप्लीट को सॉल्व करेंगे तो टू थ्री टू ये इमेज निकल गई, तो इसे मान लो इक्वेशन नंबर वन मान लो। अब similarly T of zero comma three होगा आपके पास, उसे कैसे लिखोगे, one one zero plus zero one one plus one one one, इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है। अब लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखना है तो यहाँ पे आपके पास सेकंड कॉलम के एलिमेंट्स आएँगे टू माइनस वन और थ्री, टू माइनस वन और थ्री। फाइनली जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, फाइव फोर और टू, फाइव फोर और टू आएगा आपके पास। तो इसे इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं। हमारा टास्क क्या है, हमें निकालनी है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमने कोई भी एक वेक्टर कंसिडर कर लिया एक्स कोमा वाई, उसे लिख लिया In linear combination of one two और ज़ीरो थ्री इनके लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख लिया। अब यहाँ से सी वन और सी टू की वैल्यूज़ निकालते हैं। सी वन इक्वल टू तो एक्स आ गया, two C one plus three C two किसके इक्वल आ गया, वाई के इक्वल आ गया। तो सी टू की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, y minus two x upon three के इक्वल आ गई। तो सी वन की वैल्यू यहाँ पे पुट हो जाएगी और सी टू की वैल्यू यहाँ पे। तो फाइनली आपके पास क्या आंसर आया, x comma y equal to x into one comma two plus y minus two x upon three into zero comma three. अब इसके ऊपर टी अप्लाई कर दो, ट्रांसफॉर्मेशन लगा दो, that is T of x comma y equal to x T of one comma two plus y minus two x upon three T of zero comma three. तो यहाँ पे क्या होगा इसके बाद x T of one comma two की इमेज क्या आपके पास two three two, two three two और फाइव फोर टू, तो ये इमेज क्या आई आपके पास two three two plus y minus two x upon three और इसकी इमेज आ गई फाइव फोर और two, five four two. Finally solve कर लो कंप्लीट। सॉल्व करने के बाद क्या बचेगा, four x plus five y upon three, फिर आपके पास बचेगा x plus four y upon three, फिर आपके पास बचेगा two x plus two y upon three. तो ये ट्रांसफॉर्मेशन निकल गई आपके पास इस तरीके से, ठीक है। एग्जाम में काफ़ी बार आया हुआ है ये वाला क्वेश्चन भी 2008 में है, उसके बाद भी काफ़ी बार आया हुआ है। सो इस तरीके से बेसिकली जब भी आपको ट्रांसफॉर्मेशन निकालनी हो ना, जब भी ट्रांसफॉर्मेशन निकालनी हो तो यहाँ के जो बेसिस के वेक्टर्स हैं उन सब की इमेज आपको पता होनी चाहिए। फिर किसी भी वेक्टर को इन बेसिस के वेक्टर्स के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिख लो, ठीक है। यहाँ पे भी हमने क्या किया, सबसे पहले वन टू और जीरो थ्री की इमेज फाइंड आउट की, फिर किसी भी वेक्टर एक्स कॉमा वाई को हमने इन दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन में लिखा और फिर टी अप्लाई कर दिया। वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। अगर कोई भी डाउट या क्वेरी है आपको इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो या मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए।